हेलो नमस्कार साथियों, आप सबों को फिर से अपना यूट्यूब चैनल MAA ASHA E S POINT में स्वागत है। मेरे साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको class 12th geography यानी कि भूगोल के most important gas objective question answer बताने वाला हूं, जो आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से आप लोग इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखेंगे। और देखिए, ये जितने भी वीडियो हम बना रहे हैं ये आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से आप एक बार इसको देख लेंगे। चलिए फास्ट में इसके सभी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। प्रथम क्वेश्चन है कि निम्न पुस्तकों में कौन हम्बोल्ट द्वारा लिखित है। कहते हैं कि ये जो पुस्तक दिया इनमें से कौन हम्बोल्ट के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको कासमास, ख इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए हम इसमें ऑप्शंस नहीं देंगे क्योंकि समय बहुत कम है और आपको तैयारी बहुत ज़्यादा करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में कौन मानव भूगोल से संबंधित नहीं है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको क यानी कि प्रत्यक्षवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मसाई जनजाति संबंधित है, किससे संबंधित है मसाई जनजाति? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको घ यानी कि इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिंग आयु लिंग पिरामिड का संबंध है, किससे है? आयु लिंग पिरामिड का संबंध किससे है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख यानी कि पुरुष एवं महिला जनसंख्या से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या का घनत्व है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा तीन सौ बिरासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन मानव विकास सूचकांक से संबंधित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ग यानी कि महबूब उल हक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित देशों में किसमें प्रसन्नता को प्रगति का माप माना गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको भूटान यानी कि क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन कालाहारी मरुस्थल की जनजाति है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा आ, वो हो जाएगा आपको क यानी कि ब्रुशमैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में कौन एकल कृषि का उत्पाद है? इसका आंसर हो जाएगा आपको इनमें से सभी यानी कि रबड़ भी है और केला भी और चाय भी, इनमें से सभी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन रूस में अवस्थित है? कहते हैं इनमें से कौन रूस में अवस्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको टोक्यो, तुला, संघाई या एसेन। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको आ, तुला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एसेन अवस्थित है, एसेन कहाँ है? तो ये जर्मनी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन पेशागत कॉलर का रंग नहीं है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको घ यानी कि गुलाबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन पेशेवर सेवाओं से संबंधित है? तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपको क यानी कि वकील। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस मार्ग का उपयोग अर्जेंटीना एवं यूरोप के बीच व्यापार के लिए होता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको आ, इसका आंसर हो जाएगा आपको उत्तरी अटलांटिक समुद्र मार्ग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश में सेंट जॉन से वैंकूवर के बीच महामार्ग है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको घ यानी कि कनाडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एयर इंडिया संबंधित है, किससे संबंधित है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ग यानी कि वायु मार्ग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूरोपीय संघ का मुख्यालय किस देश में है? इसका आंसर हो जाएगा ख यानी कि बेल्जियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से किस संघ का मुख्यालय काठमांडू में अवस्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ख यानी कि दक्षेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कारवाड़ पत्तन है कहाँ है? तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ग यानी कि कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओपोक संबंधित है, ओपोक संबंधित है किससे संबंधित है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ग यानी कि पेट्रोलियम निर्यात से ओपोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माराकाइबो पत्तन संबंधित है, किससे संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा वेनेजुएला से। नेक्स्ट क्वेश्चन है टोकरी बनाना किस आर्थिक क्रियाकलाप का उदाहरण है? तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख यानी कि द्वितीयक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नागासाकी उदाहरण है, किसका नागासाकी उदाहरण है? इसका आंसर हो जाएगा आपको नागासाकी है ना, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आंत्रो आंत्रेपो पत्तन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है गेरिसन नगर का संबंध है, किससे संबंध है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको छावनी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेरिस और लंदन शहर को जोड़ने वाली सुरंग है, कौन सा सुरंग है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको यानी कि चैनल टनल। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वाधिक प्रदूषण मिलता है किससे, किससे सर्वाधिक जो प्रदूषण मिलता है? ये आंसर हो जाएगा महानगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुलगाड़ी किस देश में अवस्थित है? तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपको कुलगाड़ी है ना, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेखीय नगर का विकास होता है, रेखीय नगर का विकास होता है कहाँ? नदी के सहारे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्वतों एवं ऊंचे पर्वतों एवं ऊंचे पठारों पर किस प्रकार की बस्तियां पाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सीढ़ीनुमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेंटी टाउन का संबंध है, सेंटी टाउन का संबंध किससे है? तो गंदी बस्तियों से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धनबाद प्रसिद्ध है, किसके लिए धनबाद प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको यानी कि कोयला के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिलियन सिटी की जनसंख्या होती है, मिलियन सिटी की जनसंख्या क्या होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा दस लाख से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है फेबरे संबंधित है, किससे संबंधित है फेबरे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ख यानी कि संभववाद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्किम की राजधानी है, सिक्किम की राजधानी कहाँ है? तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट और पैंतीसवां क्वेश्चन है कि धारावी मलिन बस्ती कहाँ है? धारावी मलिन बस्ती कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। बाकी हम फिर 35 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अगले वीडियो में बनाऊंगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा, 35 में आपका कितना सही हुआ है आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ आप अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी so thanks very much, all the best. जय हिंद, जय भारत।